नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। यहां पर हम पढ़ेंगे पिछले 30 साल से आए हुए 200 gk के क्वेश्चन। दोस्तों रोज सुबह आपको हमारी कोशिश रहेगी कि आपको 100 से 200 क्वेश्चन याद करा दिए जाएं। सुपर फास्ट रिवीजन करेंगे क्योंकि ये 30 साल से आ रहे हैं, आपके एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बिना देर के हुए पूरे क्वेश्चन याद कर लो अच्छे से। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना सभी के सभी इन 200 क्वेश्चन के लिए, हमारी मेहनत के लिए। मैं आपसे बार बार नहीं बोलूँगा, प्लीज़ स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक कर दिया करो। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पुनर्जन्म के सिद्धांत का प्रथम स्पष्ट आलेख किस ग्रंथ से मिलता है? तो बृहदारण्यक उपनिषद से मिलता है। संगम युग में युग का, युद्ध का प्रमुख कारण क्या था? तो पशुओं की चोरी था। कृत्य कल्पतरु के लेखक लक्ष्मीधर भट्ट किस राजा के मंत्री थे? तो ये गोविंद चंद्र के मंत्री थे। प्रसिद्ध गुलाम तुर्क अमीरों के संघ चालीसा की स्थापना किसने की थी? तो संघ चालीसा की स्थापना इल्तुतमिश ने की थी। अकबर के अल्पायु होने के कारण 1556 से लेकर 60 तक मुगल साम्राज्य के शासन की जिम्मेदारी किसके हाथों में थी? तो बैरम खां के हाथों में थी। रेगुलेटिंग एक्ट की खामियों को दूर करने के लिए सत्रह सौ चौरासी में कौन सा एक्ट पारित किया गया था? तो पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया गया था। एलोरा की प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? तो कृष्ण प्रथम ने करवाया था। मौर्य काल में मर्ग कर वसूलने वाले अधिकारी को क्या कहा जाता था? तो शुल्काध्यक्ष कहा जाता था। मोहनजोदड़ो की खुदाई किस नदी के तट पर हुई थी? तो सिंधु नदी के तट पर हुई थी। अकबर जिसे अपने जीवन काल में पूर्ण न कर सका परंतु उसे जहांगीर ने पूरा कर लिया, वह कार्य कौन सा था? तो मेवाड़ की अधीनता थी। किस राजा के शासनकाल में अष्ट प्रधानमंत्री परिषद हुआ करती थी? तो शिवाजी के शासनकाल में। मुगल काल के प्रसिद्ध चित्र साइबेरी, साइ, साइबेरियाई सारस का चित्रण किसने किया था? तो मंसूर ने किया था। जालिम हुमायूं के नाम से प्रसिद्ध शासक किस देश का था? तो ये बहमनी वंश का था। राजा की उत्पत्ति के विषय में प्रथम साक्ष्य किस ग्रंथ से मिलता है? तो ऐतरेय ब्राह्मण से मिलता है। विशुद्ध मार्ग की रचना किसने की थी? तो बुद्ध घोष ने की थी। संस्कृत के नाटकों में पट्टाक्षेप के लिए यवनिका शब्द का प्रयोग किया जाता था। यह किस भाषा का शब्द है? तो यूनानी भाषा का शब्द है यवनिका। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में छोम किसको कहा जाता था? तो लिनन के कपड़े को कहा जाता था। बलबन ने दीवाने अर्ज की स्थापना की थी। यह क्या था? तो यह सैन्य विभाग था दीवाने अर्ज। सुल्तान अलाउद्दीन ने दक्षिण भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस में किस राज्य की स्थापना की थी जिसकी राजधानी गुलबर्गा थी? तो बहमनी राज्य की राजधानी गुलबर्गा थी, याद रखना। बंगाल के किस नवाब ने सत्रह सौ छप्पन में आक्रमण करके कल-, कलकत्ता पर कब्जा किया था? तो नवाज, नवाब सिराजुद्दौला ने कब्जा किया था कलकत्ता पर। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। ईरानी भाषा के किस ग्रंथ की तुलना भारतीय ग्रंथ ऋग्वेद से की जाती है? तो जैद अवेस्ता की की जाती है। बौद्ध धर्म के त्रिनेत्र क्या थे? तो बुद्ध, धम्म और संघ। राज्य के सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? चाणक्य ने किया था। किस मुगल सम्राट को जिंदा पीर के नाम से जाना, जाना जाता था? तो औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। क्लाइव के समय में बंगाल में श्वेत विद्रोह हुआ था, इसे किसने और किस लिए किया था? तो अंग्रेज सैनिकों ने भत्ते के लिए किया था। साइमन कमीशन ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए किस समिति का की स्थापना की थी? तो हर्टाग समिति की स्थापना की गई थी। गीत गोविंद ग्रंथ के लेखक जयदेव किस शासन, शासक के दरबारी कवि थे? तो ये लक्ष्मण सेन के शासनकाल में रहते थे, दरबारी कवि थे।
चारों आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो जाबालोपनिषद में मिलता है चारों आश्रमों का सबसे पहले उल्लेख। सुत्त पिटक किस धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ है? तो ये बौद्ध धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ है। बौद्ध को किन तीन प्रमुख नामों से जाना जाता था? तो बुद्ध, तथागत और शाक्य मुनि के नामों से बौद्ध को जाना जाता था। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन है? तो हरिषेण है। दिल्ली सल्तनत में प्रणाली का प्रारंभ किस शासन ने किया था? किस शासक ने किया था? इल्तुतमिश ने किया था दिल्ली सल्तनत की प्रणाली का प्रारंभ। अरबी भाषा में लिखी गई पुस्तक तहकीकात हिंद किसकी कृति है? तो ये अलबरूनी की कृति है। अकबर की भू राजस्व व्यवस्था के प्रवर्तक कौन थे? तो टोडरमल थे। जहांगीर के शासनकाल में अस्त अस्तमत बेगम, एतमादुल्ला और आसफ खां किस गुट के प्रमुख थे? तो ये नूरजहां के गुट के प्रमुख थे। सर्वाधिक हिंदू मनसबदार किस मुगल सम्राट के शासनकाल में थे? तो औरंगज़ेब के शासनकाल में थे। महात्मा बुद्ध ने किस शासक के राज्यकाल में निर्वाचन प्राप्त किया था? तो अजातशत्रु के शासनकाल में निर्वाचन प्राप्त किया था। भारत में प्रचलित सबसे पहले सिक्के किस प्रकार के थे? तो ये नतश लाखा प्रकार के थे। इतिहास प्रसिद्ध सिकंदर और दारा के युद्ध में सिकंदर और दारा कहाँ के राजा थे? तो क्रमशः सिकंदर यूनान का और दारा आपका ईरान का राजा था। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों का सेनापति कौन था? तो सदाशिव राय भाऊ थे। दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के, टका और जीतल जारी किए थे? तो इल्तुतमिश था। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह ईस्वी में हुआ था। साइमन कमीशन का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जो बाद में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बन गया था? तो क्लीमेंट एटली। किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम के मंदिर स्थापित हुए थे? तो पल्लव राजवंश के दौरान हुए थे महाबलीपुरम के मंदिर स्थापित। दीर्घ निकाय किस पिटक का खंड है? तो ये सुत्त पिटक का खंड है। अशोक काल में आहूत बौद्ध संगति का अध्यक्ष कौन था? तो मोग्गलिपुत्र तिस्स था। यवनिका किसके लिए प्रयोग किए जाने वाला यूनानी शब्द है? तो संस्कृत के नाटकों के नाटकों में पट्टा छेप के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला जो शब्द है। समुद्रगुप्त के इतिहास इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन था? तो इलाहाबाद प्रशस्ति का लेखक था आपका हरिषेण। पाटलिपुत्र का पतन और कन्नौज का उत्थान गुप्त काल के किस चरण में हुआ था? तो अंतिम चरण में हुआ था। इतिहास में तूतीय हिंद उपनाम के नाम से प्रसिद्ध थे तो अमीर खुसरो। कुतुबुद्दीन ऐबक का लोकप्रिय उपनाम क्या था? तो लाख बख्श था। प्राचीन यवद्वीप का आधुनिक नाम क्या है? तो जावा है। दक्षिण के अलावार तथा न्यूनार क्रमशः किस देवता के उपासक थे? तो अलावार थे आपके विष्णु के और न्यूनार थे आपके शिव के। सल्तनत काल में बड़े पैमाने पर नहरों का निर्माण किया किसने कराया था? तो सुल्तान फिरोज तुगलक ने कराया था। औरंगज़ेब ने शिवाजी को कैद कर किस शहर में रखा था? तो आगरा में। ऋग्वेद में किन दो तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? तो ऋषभदेव और अरिष्टनेमि का उल्लेख मिलता है। भैरव किस संप्रदाय के प्रमुख आराध्य थे? तो कापालिक संप्रदाय के प्रमुख आराध्य थे। संगमकालीन दक्षिण भारत में भगवान कृष्ण की तुलना किस देवता से की गई है? तो मेयो देवता से की गई है। किस स्मृति से यह पता चला है कि गुप्तकालीन न्याय व्यवस्था में न्यायालय के चार वर्ग थे? तो नारद स्मृति से यह पता चला है। कल्पसूत्र के रचनाकार कौन है? तो भद्रबाहु हैं। दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश किस रूप में कार्य करता था? तो बदायूं का प्रशासक था।
भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार के लिए सहायक संधि का अनुसरण किस गवर्नर जनरल ने किया था? तो लॉर्ड वेलेजली ने किया था सहायक संधि का अनुसरण। अमीर खुसरो की रचना खजैन उल फतूह किस शासक से संबंधित थी? तो ये अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित थी। अवदान कल्पलता ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? तो क्षेमेन्द्र थे। प्राचीन तमिल व्याकरण तोलकाप्पियम किस संगम की रचित पुस्तक है? तो द्वितीय संगम की रचित पुस्तक है। <clears throat> गुप्त वंश के प्रथम और अंतिम शासक कौन थे? तो क्रमशः प्रथम शासक गुप्त श्रीगुप्त थे और अंतिम शासक विष्णुगुप्त थे। महरौली लोह स्तंभ कहाँ स्थित है? तो दिल्ली में स्थित है। हर्षवर्धन किस राज्यवंश का अंतिम शासक था? तो पुष्यभूति वंश का। सिकंदर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? बेबीलोन में हुई थी। प्रवरसेन ने चार अश्वमेध यज्ञ किए थे, वह किस राजवंश का था? तो वह वाकाटक राजवंश का था। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख कौन था? तो मीर बख्शी था। नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद उल्लिखित है, तो ये कठोपनिषद में लिखा हुआ है। सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम ने पहली बार आक्रमण कब किया था? तो 711 ईस्वी में। हुमायूं नामा किसकी कृति है? तो गुलबदन बेगम की कृति है। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा थी तो फारसी थी। पंच सिद्धांतिका, बृहद संहिता और बृहद जातक किसकी रचना है? तो ये वराहमिहिर की रचना है। क्षिप्रा नदी के किनारे बसा कौन सा नगर चंद्रगुप्त द्वितीय की पश्चिमी राजधानी था? तो उज्जैन। सातवाहन वंश में सर्चिका के रूप में किन दो महिलाओं ने शासन किया था? तो नागनिका और गौतमी ने शासन किया था। बौद्ध ग्रंथों में मिनेंडर को किस नाग से अभिहित किया गया है? तो मिलिंद से अभिहित किया गया है। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है? तो गांधार शैली को दी गई है। देवी चंद्रगुप्तम की रचना किसने की थी? तो विशाखदत्त ने की थी। अर्धनारीश्वर की कल्पना हिंदू धर्म में किस मत में है? तो शैव मत में है। 1206 ईसा में 1290 ईसा तक, 1206 ईसा से 1290 ईसा तक दिल्ली सल्तनत पर किस वंश का राज था? तो कथाकथित गुलाम वंश था उस समय राजा। अकबर का राजाभिषेक 14 वर्ष की आयु में हुआ था। यह कहां पर जो है संपन्न हुआ था? तो कालानौर में उनका अभिषेक हुआ था। जहांगीर की मृत्यु के पश्चात नूरजहां ने किसे मुगल सम्राट घोषित किया था? तो शहरयार को घोषित किया था। हिंदुओं के दो प्राचीनतम महाकाव्य कौन कौन से हैं? तो रामायण और महाभारत। भारत आने वाला पहला चीनी यात्री कौन था? तो फायांग था। बौद्ध ग्रंथों पर भाष्य प्रस्तुत करने के लिए चौथी बौद्ध सभा किसके द्वारा, किसके शासनकाल में हुई थी? तो कनिष्क के शासनकाल में हुई थी चौथी बौद्ध सभा। 1175 ईस्वी से 1206 ईस्वी तक भारत पर किस विदेशी शासक ने लगातार आक्रमण किए थे? तो शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने। प्रसिद्ध इतिहास लेखक अलबरूनी का वास्तविक नाम क्या था? तो अबू रेहान मोहम्मद था अलबरूनी का नाम। दिल्ली सल्तनत का अंतिम मुगल शासक कौन था? तो इब्राहिम लोदी था अंतिम मुगल सुल्तान या शासक।
अनंत वर्मन द्वारा निर्मित लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है लिंगराज मंदिर। मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक किसे माना जाता है? तो बाजीराव प्रथम को माना जाता है। जैन मतावलंबियों ने किस आम बोलचाल की भाषा को अपनाया था? तो प्राकृत को अपनाया था। सर्वप्रथम किस शासक के द्वारा चलाए गए सिक्कों पर बुद्ध की मूर्ति के बने होने के संकेत मिले हैं? तो कनिष्क ने बुद्ध की मूर्ति वाले सिक्के चलाए थे। महाजनपदों में से किस महाजनपद की राजधानी का नाम गिरिव्रज था? तो मगध की राजधानी का नाम गिरिव्रज था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गुप्तचरों को क्या कहा गया है? तो गूढ़ पुरुष कहा गया है। बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक कहाँ का वायसराय था? तो उज्जैन का वायसराय था। इस्लामी आचार विचार के कानून को क्या कहा जाता है? तो शरीयत कहा जाता है। कोणार्क उड़ीसा के प्रसिद्ध सूर्य मंदिर का निर्माण किस शासक के संरक्षण में हुआ था? तो नरसिंह नरसिंहम प्रथम के शासनकाल में हुआ था। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी है? तो तुर्की भाषा में लिखी है। मुगल काल में जासूस और गुप्त सूचनाओं के संवाहक को क्या कहा जाता है? तो हरकारा कहा जाता है। शिवाजी को स्वतंत्र की भाव की प्रेरणा किसने प्रदान की थी? तो माता जीजाबाई और गुरु रामदास ने प्रदान की थी। वैशाली किस महाजनपद की राजधानी थी? तो वज्जी की थी। कण्व वंश की स्थापना वसुदेव ने की थी और इस वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इस वंश का अंतिम शासक था सुशर्मा। रुद्रदामन के शासनकाल में कौन सा स्थल शिक्षा के लिए प्रमुख केंद्र बना था? तो उज्जैनी बना था सबसे ज्यादा प्रमुख केंद्र उस समय। दिल्ली सल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में हुआ था। स्वतंत्र राजपूत राज्य मेवाड़ का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन था? तो राणा कुंभा था। कालानौर में राज्याभिषेक के समय अकबर की आयु क्या थी? चौदह वर्ष का था अकबर। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था? तो रायगढ़ के दुर्ग में हुआ था, रायगढ़ के किले में। किस पेशवा के समय मराठा संघ की समस्त शक्ति पेशवा के हाथों में आ गई थी? तो बाजीराव प्रथम के समय। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त के रूप में इस्तिमरारी बंदोबस्त का सूत्रपात किस गवर्नर जनरल ने किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। 1931 में महात्मा गांधी ने किस वायसराय के साथ बातचीत कर समझौता किया था? तो लॉर्ड इरविन के साथ समझौता किया था। पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्न बतूता किस देश का निवासी था? तो मोरक्को का निवासी था। मोहनजोदाड़ो का सबसे महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल किसे माना जाता था? तो विशाल स्नानागार को। कल्पसूत्र नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो भद्रबाहु ने की थी। किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल और कुलहीन कहा गया है? तो मुद्रा राक्षस में। अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में किस विद्वान को सफलता प्राप्त हुई थी? तो जेम्स प्रिंसेप को। 1175 ईस्वी से 1206 ईस्वी तक भारत पर किस विदेशी शासक ने लगातार हमला किया था? तो शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने। तारीख ए फिरोज शाही की रचना किसने की? तो जियाउद्दीन बर्नी ने की थी। अकबर ने इबादत खाना की स्थापना कहाँ की थी? तो फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना की स्थापना की थी। भारतीय भाषा शास्त्र का सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? तो अष्टाध्यायी है। प्राचीन प्रसिद्ध ऐतिहासिक पुस्तक मालवी मालविका अग्निमित्रम के रचनाकार कौन है? तो कालिदास हैं। देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस काल की मंदिर कला का सर्वोत्तम उदाहरण है? तो ये गुप्तकालीन मंदिर कला का सर्वोत्तम उदाहरण है। भगवत मत की उत्कृष्ट और प्राचीनतम व्याख्या है तो भगवत गीता में सबसे अच्छी व्याख्या है और उत्कृष्ट व्याख्या है। दिल्ली की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय। दिल्ली का अंतिम हिंदू नवाब कौन था? तो हेमू दिल्ली का अंतिम हिंदू नवाब था। प्रसेनजीत किस महाजनपद का एक विख्यात शासक था? तो कौशल महाजनपद का एक विख्यात शासक था। प्रसिद्ध शासक हर्षवर्धन किस राजवंश से संबंधित था? तो थानेश्वर के पुष्यभूति राजवंश से संबंधित था। तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तुगलक वंशी नसरुद्दीन महमूद शाह के समय तैमूर लंग ने आक्रमण किया था। आर्यों की भाषा संस्कृत थी एवं आर्यों के समय समाज में कौन कौन से वर्ण थे? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र थे। मौर्य सम्राट अशोक का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। किस प्राचीन भारतीय शासक को सौ युद्धों का विजेता माना जाता है? तो समुद्रगुप्त को सौ युद्धों का विजेता माना जाता है। सोलंकी वंश के किस शासक के शासनकाल में महमूद गजनवी ने, महमूद नहीं महमूद होगा, गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था? तो भीम प्रथम के शासनकाल में। नूरजहां की स्थापत्य कला की महत्वपूर्ण कृतियां क्या है? तो जहांगीर का मकबरा, एतमादुल्ला एतमादुल्ला का मकबरा। बौद्ध शब्दावली में धर्मचक्र प्रवर्तन से एक प्रभावशाली से क्या निर्देशित होता है? तो धर्मचक्र प्रवर्तन बुद्ध का प्रथम उपदेश। एक मुकुटधारी राजा को सदा धर्म की दृष्टि में रहकर शासन करना चाहिए, यह कथन किसका था? तो कृष्णदेव राय का कथन था। जातकों में मुख्य रूप से किसका वर्णन है? तो गौतम बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाओं का वर्णन है। ऋग्वेद में सर्वाधिक सूक्त किन दो देवों को समर्पित हैं? तो इंद्र को और अग्नि को। संसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने किस मार्ग की बात की है? तो अष्टांगिक मार्ग की बात की है। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी दी जाती है? तो गांधार शैली को। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित मध्यकालीन किस नगर को सिराज हिंद उपाधि से नवाजा गया है? तो जौनपुर को नवाजा गया है। अकबर के इबादत खाना की स्थापना कहाँ की गई है? तो फतेहपुर सीकरी में की गई है। किस मुगल शासक का राजाभिषेक दो बार किया गया था? तो औरंगज़ेब का। महमूद गजनवी के भारतीय आक्रमण को अलबरूनी ने किसकी संज्ञा दी है? तो जिहाद पवित्र युद्ध की संज्ञा दी है। चीनी बौद्ध यात्री ह्वेनसांग की ने वातापी की यात्रा की थी, उस समय वहां का शासक कौन था? तो पुलकेशिन द्वितीय थे। अजातशत्रु किस वंश का शासक था? तो हर्यक वंश का शासक था। वेदों का अपौरुषेय क्यों कहा जाता है? तो मान्यता के अनुसार इसकी रचना देवताओं द्वारा की गई है। अस्तो मा सद्गमय कहाँ से लिया गया है? तो ये ऋग्वेद से लिया गया है। पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्न बतूता किस देश का निवासी था? तो ये मोरक्को का निवासी था। प्राचीन भारत में लिखे गए पहले महाकाव्य के लेखक कौन माने जाते हैं? तो वाल्मीकि माने जाते हैं। अबू रेहान मोहम्मद किस इतिहास प्रसिद्ध का वास्तविक नाम है? तो अबू रेहान मोहम्मद ये अलबरूनी का नाम है। 1206 से लेकर उन्नीस बारह सौ नब्बे ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर किस वंश का राज था? तो गुलाम वंश का राज था। नूर जहां ने किसको एतमादुल्ला, एतमाद उद दौला की उपाधि प्रदान की थी? तो अपने पिता मिर्जा गयास बेग को। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था? तो रायगढ़ के दुर्ग में। भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है तथा तुलना मार्टिन लूथर किंग से की जाती है, तो वह कौन है? तो नागार्जुन। सल्तनत कालीन के शासक ने खलीफा की सत्ता स्वीकार करने से इनकार कर स्वयं को खलीफा घोषित कर दिया था, तो मुबारक शाह खिलजी ने। भारत पर तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली की गद्दी पर कौन सत्तासीन हो गया था या सत्ताधीन हो गया था? तो नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक। भारत में पूर्णतः इस्लामी परंपरा के आधार पर निर्मित प्रथम मस्जिद कौन सी है? तो जमात खाना मस्जिद। किस मुगल सम्राट ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी की सजा दी थी? तो जहांगीर ने। चेतक नामक प्रसिद्ध ऐतिहासिक घोड़ा किस राजपूत राजा का था? तो राणा प्रताप का था। दास प्रथा संपूर्ण, संपूर्ण सल्तनत में प्रचलित रही, परंतु सर्वाधिक दास किस शासक के पास थे? तो फिरोज तुगलक के पास सबसे ज्यादा दास थे। नृत्य करते नटराज की मूर्ति धातु ढालने की कला की चरम सीमा का प्रतीक है। यह किसके काल में हुआ था? तो ये चोल वंश के काल में हुआ था। सन पंद्रह सौ पैंसठ में किस स्थान पर हुए युद्ध के पश्चात विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया था? तो रक्ष, रक्षसी तगड़ी मतलब तालीकोटा की युद्ध में। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ की प्रशस्ति के लेख के विषय वस्तु किसने लिखी थी? तो हरिसेन ने लिखी थी। अहिल्याबाई किस शासक परिवार की थी? तो ये होलकर की थी, शासक की होलकर परिवार की थी। रामचरितमानस के रचयिता संत तुलसीदास किस मुगल कालीन बादशाह के समकालीन थे? तो ये अकबर के समकालीन थे। आदिशंकर जो बाद में शंकराचार्य बने का जन्म कहाँ हुआ था? तो केरल के कलाड़ी ग्राम में हुआ था। संगम साहित्य का मुख्य विषय क्या था? तो युद्ध और प्रेम। दिल्ली की गद्दी पर जब नसरुद्दीन तुगलक सत्तासीन था तब भारत पर किसने आक्रमण किया था? तो तैमूर लंग ने आक्रमण किया था उस समय। किस भारतीय को भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है? उसकी तुलना मार्टिन लूथर से की जाती है, अभी आपको बताया नागार्जुन। चोल राजाओं में से किस एक ने सिलोन पर विजय प्राप्त की थी? तो राजेंद्र ने प्राप्त की थी सिलोन पर विजय। संगमकालीन सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रचलित देवता मुरुगन था। कालांतर में से क्या कहा गया? तो इनको सुब्रमण्यम कहा गया था कालांतर में। तोलक प्रियम ग्रंथ का संबंध किस संगमकालीन, संगम काल से? तो द्वितीय संगम काल से है। गुप्तकालीन मंदिर कला के सर्वोत्कृष्ट उदाहरण के रूप में किस मंदिर को जाना जाता है? तो दशावतार मंदिर जो देवगढ़ का है। चोल मंदिर के प्रवेश द्वारों को क्या कहा जाता था? तो गोपुरम कहा जाता था। बलबन ने दीवान ए अर्ज की स्थापना की, यह कौन सा विभाग था? तो ये सैन्य विभाग था। दक्षिण में विजय प्राप्त करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी। लोधी वंश के किस शासक ने राजधानी को सर्वप्रथम दिल्ली से आगरा स्थानांतरित किया था? तो सिकंदर लोधी ने। अलाउद्दीन द्वारा निर्माण कराया गया था तो अलाई दरवाजे का निर्माण कराया गया था। ये किसका प्रवेश द्वार है? तो ये कुतुब उल इस्लाम मस्जिद का प्रवेश द्वार है। स्वतंत्रता के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल किस राज्य में खोजे गए थे? तो गुजरात में खोजे गए थे।
देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस काल का, की मंदिर कला का सर्वोत्तम उदाहरण है? तो ये गुप्तकालीन मंदिर का सर्वोत्तम उदाहरण है। ऐसे पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने अंग्रेजों जिन्हें अंग्रेजों ने किसी प्रांत का गवर्नर बनाया था? तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। विजयनगर कृष्णदेव राय की रचना आमुक्त माल्यद का वर्ण विषय है, तो ये जो है लोक प्रशासन और विदेश नीति का इसमें जिक्र किया गया है। गोलकुंडा के मुस्लिम राज्य का उदय किस प्राचीन हिंदू साम्राज्य के अवशेषों पर हुआ है? तो वारंगल के। सिविल सेवाओं में भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। कृष्णदेव राय ने आमुक्त माल्यद ग्रंथ की रचना किस भाषा में की है? तो तेलुगु भाषा में की है। मोहम्मद शाह तृतीय के शासनकाल में बहमनी साम्राज्य की यात्रा करने वाला विदेशी नागरिक कौन था? तो एथेनियसियस नीति निकितिन ये आया था उस समय। किस समय? मोहम्मद शाह तृतीय के समय। अगला क्वेश्चन देखिए, किस पल्लव शासक के शासनकाल में हेनसांग ने कांची की यात्रा की थी? तो कांची की यात्रा की थी नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में। बौद्ध संगतियों का आयोजन किस प्रयोजन से किया गया था? तो बुद्ध की शिक्षाओं के समाकलन और विवादों के निपटारे के लिए। त्रिपिटक के अंग कौन कौन से? तो विनय, सुत और अभिधम। अमीर खुसरो रचित खजैन उल फतूह किस शासक के संबंध में जानकारी देता है? तो अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा कौन सी थी? फारसी थी। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से किसकी महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है? तो मौर्यों के प्रशासनिक व्यवस्था की जानकारी मिलती है। रत्नावली, प्रिय दर्शी, दर्शिका और नागानंद नामक तीन प्रसिद्ध नाटकों की रचना किसने की? तो हर्ष ने की है। भारत की प्रथम विकसित विकसित सैंधव सभ्यता के संबंध में जानकारी प्राप्त करने का एकमात्र स्रोत क्या है? तो उत्खनन से प्राप्त नगरावशेष। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सैनिकों को भी वेतन भू राजस्व के रूप में देने की प्रथा शुरू की थी? तो फिरोज तुगलक ने। मध्यकालीन किस नगर को शिवराज ए हिंद की उपाधि से नवाजा गया था? तो जौनपुर को शिवराज हिंद कहा गया था। ईरानी राजदूत अब्दुल रज्जाक अब्दुल रज्जाक ने 1443 ईस्वी में किसके शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? तो कृष्णदेव राय के शासनकाल में की थी। और ये राज का आखिरी क्वेश्चन, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो औरंगजेब ने सोलह सौ सड़सठ में शिवाजी को राजा की उपाधि प्रदान की थी। दोस्तों ये हो गए आपके सुपरफास्ट 200 क्वेश्चन। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए यदि क्वेश्चन पसंद आए हों, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। रोज यदि पढ़ना है तो जरूर आप कमेंट करके बताइए, रोज यदि आपको 200 क्वेश्चन चाहिए तो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।